प्रियों शिक्षार्तियों, मैं बाल कृष्ण राय, श्यक्षिक अधिकारी हिंदी आपका स्वागत करता हूँ आज मैं आप लोगों से माद्धिमिक स्तर पर हिंदी के विशे में चर्षा करने जा रहा हूँ शिक्षार्तियों, भाषा हमारी पहचान है भाषा के माध्यम से ही हम अपने विचारों को दूसरों तक संप्रेशित करते हैं जहां तक हिंदी भाषा का प्रशन है, यह देश में सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाती है परन्तु इस भाषा में कौशल प्राप्त करना जरूरी है भाषा के चार कौशलों सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना इन पर विचार किया गया है और उसमें दक्षता हासिल करने पर चर्चा हुई है साथ ही इसे जीवन और जगत की जो विभिन आवशक्ताएं हैं उसको द्रिष्टी में रखकर दैनिक जीवन से जोडने का प्रयास किया गया है दूसरी महत्वपूर्ण बात इसका उद्देश से आप में भाशिक कुशलता लाना है तथा अभिव्यक्ती छमता का विकास करना है चुकि जीवन में हर एक छेत्र में इसकी उपियोगिता है संप्रिशन छमता से ही एक अच्छे केरियर का निर्मान किया जा सकता है इसलिए इस पर बल दिया गया है इस पाठेक्रम से आप में हिंदी पढ़ने की दक्षिता बढ़ेगी आप आवशक्ता नुशार भासा के विभिन आयामों को पढ़कर समझ सकेंगे इसके साथ साथ शुद्ध और परिमार्जित वो जो प्रामारिक भासा है उसमें अपने विचारों को प्रगट कर सकेंगे पाठेक्रम में इस बात का भी ध्यान रखा गया है कि व्याकरों को उसमें समाहित किया जाए ताकि वो आपके लिए बोजिल न हो हाईए अब पाठेक्रम जो निर्धारित किया गया है उसकी विशेश्ताओं पर थोड़ा विचार कर लेते हैं इसमें सभी विधाओं का समावेश किया गया है इसमें प्राचीन से लेकर आज तक के रचनाकारों को समनवित करने का प्रयास किया गया है जैसे आप देखेंगे कि कबीर और रहीम से लेकर नए रचनाकार निर्मला पुत्तुल तक को सामिल किया गया है इस पाटेक्रम की अन्य विशेष्टा यह है कि कहानी का अगर व्यापक फलक देखेंगे तो इसमें अमरकांद की कहानी से लेकर ब्रेमचंद की जो प्रसिद्ध कहानी शतरंज की खिलाडी है उसे भी शामिल किया गया है इसकी एक और विशेष्टा है कि इसमें अहिंदी भासी रचनाकार बाल चंदरन चुल्ली काट की कविता को भी लिया गया है ताकि वहां की वनवस्तितियों को भी वहां के चिंतन को भी आप समझ सकें साथी दूसरी भाषा के अंग्रेजी के रचनाकार ओस्कर वाइल की कहानी सुखी राजकुमार को लिया गया है ताकि उनकी माननेता उनकी विचारों उनकी सोच सबको समाहित किया जा सके शिक्षारतियों मैं संचेप में मूल्यों पर बात करना चाहूंगा चुकि शिक्षा का एक मूल मंत्र है कि आप उसमें मूल्यों की स्थापना करे और आप इस पार्टे करम को अगर आद्यो पांत देखेंगे तो आपको लगेगा कि इसमें हर पार्ट में किनी मूल्यों का समावेश जरूर किया गया है जैसे बहादूर कहानी है उसमें आपको बालश्रम पर चर्चा मिलेगी दोहे में नीती का और उपदेश है मानवी मुल्य है गिल्लू कहानी है उसमें मानवेतर प्राणियों के प्रति हमारा जो प्रेम होना चाहिए वो दिखाई देता है आवान में राष्टी चेतना का प्रतिविंब मिलता है रोबर्ट नसिंग होम में मानवी सेवा का रूप मिलता है भारत की एक बहादूर बेटियां इसमें नारिश शक्ति करण का चित्रन आता है आजादी कहानी में कर्म शीलता का विवरन आपको मिलेगा चंदर गहना प्रकृति प्रेम पर आधारित है अकबार की दुनिया में आप मीडिया से जुड़ते हैं उसके विभिन आयामों से परचित होते हैं पढ़ें कैसे में पढ़ना एक कला है और आप देखेंगे कि उसमें उसके मूल सिद्धानतों को बताया गया है सार कैसे लिखन में लिखन कोशल पर विविचार किया गया है इसे जगाव कविता हमें जागरूख बनाती है जीवन के प्रती समय प्रबंधन के प्रती उसके बाद सुखी राजकुमार एक ऐसी कहानी है जिसमें मानवी हरदय का परिवर्तन दिखाया गया है बुड़ी प्रतीवी का दुख कविता यह प्रकृती के सनक्षन की बात करती है अंधेर नगरी में आप देखेंगे कि राजनीतिक अधा पतन के चित्रन के माध्यम से राजनीती का वास्ट्विक सवरूप क्या होना चाहिए उस पर चर्चा की गई है अगर अपना पराया पर हम बात करते हैं तो उसमें मानवी स्वास्त की सुरक्षा कैसे की जाए स्वस्थ कैसे रहें इस पर विचार है और बीती विभावरी जागरी कविता प्रकृति प्रेम पर आधारित है अगर हम नाखून क्यों बढ़ते हैं को देखते हैं तो उसमें मनुश्यता की बात की गई है और सतरंज के खिलाड़ी राजनीतिक व्यंग्य है और शाषन व्यवस्था कैसी होनी चाहिए इसका विवरण है उनको प्रणाम में उन लोगों के श्रम को महत्व दिया गया है त्याग को महत्व दिया गया है जो जीवन में भले ही नसफल हुए हो देकि उनके प्रयास बहुत ही सरानी रहे और पत्र लेखन और निबंद लेखन आपके जीवन से जुड़ा हुआ है तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये जो पूरा पाठिक्रम है वह कहीं न कहीं आपको एक पूरे जन जीवन से जोड़ता है प्रकृति से जोड़ता है मानुवी मुल्यों की पहचान कराता है जीवन कोशल का विकास करता है और आपके भाषा कोशल का संबर्धन करता है